गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग टेस्ट करने वाले हैं तीन एंड्रॉयड application का जिस पे आप web designing कर सकते हैं। तो पहला है an writer, सेकंड है Web IDE और थर्ड है visual Code studio. तो हम लोग इनको करने वाले हैं कुछ कैटेगरीज में टेस्ट। पहला है साइज़, सेकंड है UI, third है सेटिंग्स, फोर्थ है एडवांटेज, फिर डिसएडवांटेज, और हम बात करेंगे फीचर्स की। और एंड में मैं देने वाला हूँ अपना रिकमेंडेशन, इन तीन ऐप में से आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए। So let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं साइज़ की। तो an writer का साइज़ है 2.8 MB, web IDE का साइज़ है 4.5 MB और जो हमारा visual Code studio है इसका साइज़ है 19 MB। तो अगले सेगमेंट पे बात करते हैं तो वो है UI। तो मैं आपको सभी ऐप्स का UI दिखा देता हूँ। ये है an writer का UI, जो कि कुछ इस टाइप का है। यहाँ पर आपको मेन अपना टाइपिंग एरिया मिलेगा जहाँ पर आप अपना कोड लिख सकते हैं। टॉप में आपको कुछ बार्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपको आपकी फाइल्स, आपको न्यू फाइल ऐड करनी है, कोई फाइल ओपन करनी है, यहाँ पर है आपको सेव आइकन, और यहाँ पर आपको सारे टूल्स देखने को मिलते हैं। नीचे के साइड में आपको कुछ और शॉर्टकट्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आपको मिलता है रन का बटन, जहाँ से आप अपना कोड को टेस्ट कर सकते हैं। सेकेंड आपकी बात करते हैं यानी Web IDE के यूज़र इंटरफेस की। तो आपको ऐसा मिलता है। यहाँ पर आपको css और जावास्क्रिप्ट के लिए अलग से सेक्शन मिल जाता है। यहाँ पर अपना आप कोड लिख सकते हैं। यहाँ से आपको आपकी सेटिंग्स सारी दिख जाएंगी। यहाँ नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं जहाँ से आप अपने अंडू, रीडू, कॉपी, पेस्ट और नई फाइल्स को ओपन करना, सेव करना, ये सब कर सकते हैं। और उसके नीचे यहाँ पर आपको मिल जाते हैं आपके सारे सिंबल्स एंड शॉर्टकट्स। इस बटन से आप अपना कोड को टेस्ट कर सकते हैं। थर्ड की बात करते हैं यानी visual Code studio की। तो इसका कुछ ऐसा सा इंटरफेस है। यहाँ पर से आप जाकर नई फाइल्स बना सकते हैं और यहाँ पर आप अपना कोड लिख सकते हैं html का। यहाँ पर आपको सेव का आइकन, ओपन का, और यहाँ पर आपको टूल्स मिल जाते हैं, cut, copy, paste, select all, ये सब। अंडू, रीडू के ऑप्शन यहाँ पर हैं। यहाँ पर आपको टूल मिल जाता है जिसमें आपको कलर और एरर चेकिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको शॉर्टकट्स, सिंबल्स देखने को मिलेंगे और ये है आपका रन का बटन, जहाँ से आप अपने प्रोग्राम को रन कर सकते हैं। सेकंड कैटेगरी की बात करते हैं, वो है सेटिंग्स की कैटेगरी। तो सबसे पहले बात करते हैं अनराइटर्स की सेटिंग्स की।
तो आपको इसमें ज़्यादा सेटिंग्स नहीं देखने को मिलेगी। सबसे पहली सेटिंग्स में आपको फ़ॉन्ट साइज़ मिलता है जो आप 7 से बड़ा रख सकते हैं। यहाँ पर आपको UTF characters देखने को मिलते हैं। कुछ और छोटी मोटी सेटिंग्स है और बस आपको इसमें इतनी ही सेटिंग्स मिलती है। सेकंड बात करते हैं Web IDE की। तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स मिलती है जहाँ पर है आपका कि आपको जो HTML, CSS, JavaScript है वो सेपरेट टैब्स में लिखनी है या इनलाइन में लिखनी है। उसके बाद है थीम का ऑप्शन, यहाँ पर भी आपको काफ़ी सारी थीम्स मिल जाती हैं। उसके बाद है फ़ॉन्ट साइज़, आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। अगला बात करते हैं visual Code studio की। तो इसमें आपको बहुत सारी सेटिंग्स मिल जाती हैं। इसमें आप application पे जाके full screen mode, colour scheme, जिसमें आपको बहुत सारी लैंग्वेजेस की कलर स्कीम देखने को मिलती हैं। आप इसमें से कोई भी कलर स्कीम सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद एडिटर में आप font size, word wrap, code completion और ये सारी सेटिंग्स देखने को मिलती है। कोड स्टाइल में आप देख सकते हैं आपको ये सारी सेटिंग्स मिलती हैं और अबाउट सेक्शन में आपको इसके डिटेल्स मिल जाएंगे। अगली कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं तो है फीचर्स का। तो मैं आपको एक एक करके सबके इन डेप्थ फीचर बताता हूँ। तो ये है हमारा writer. इसमें आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाएंगे, जैसे कि ये एडिटर आपका कोड ऑटोमेटिकली कंप्लीट कर देता है। जैसे कि मैं यहाँ अगर html लिख के इस पर करता हूँ तो ये आपको पूरी बॉयलर प्लेट दे देगा html की। और बात करें तो यहाँ पर आपको नेविगेशन कीज़ मिल जाती हैं, जिसके ज़रिए आप अपने कर्सर को नेविगेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये सिलेक्ट का ऑप्शन है, जहाँ पर आप अपने टेक्स्ट को सिलेक्ट करके कट पेस्ट कुछ भी कर सकते हैं। और यहाँ टूल्स में आपको बहुत सारे टूल्स जैसे नो राइट, अब आप लिख नहीं सकते, आप सिर्फ देख सकते हैं। इसे सेंटर करना है, लेफ़्ट करना है, राइट करना है, select all, copy, paste, cut, ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो अब अगले ऐप की बात करते हैं, यानी Web IDE। इसके कुछ स्पेशल फीचर्स हैं जो मुझे काफ़ी अच्छे लगे, वो मैं आपको बताता हूँ। पहला है separate tabs for CSS and JavaScript. इसमें आपको कोई अलग से फाइल अटैच करने की जरूरत नहीं पड़ती, आप यहीं पर जावास्क्रिप्ट और css लिख सकते हैं। और यहाँ पर भी काफ़ी अच्छे सारे फीचर्स हैं, जैसे लॉक का। यहाँ पर आपको एक कलर पिकर मिल जाता है, जिससे आप कोई भी कलर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं।
अगले ऐप की बात करते हैं यानी visual Code studio. इसमें भी काफ़ी सारे फीचर्स हैं जो मुझे पर्सनली काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो सबसे पहला है कलर पिकर का। यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा एक कलर पिकर मिल जाता है जहाँ पर आप अपने हिसाब से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर एक है डुप्लीकेट लाइन का, जो कि मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ जब मैं web designing करता हूँ। इससे आप कोई भी लाइन को डुप्लीकेट कर सकते हैं। अगले कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं तो वह है एडवांटेज। तो मैं आपको बताता हूँ an writer के कुछ एडवांटेज। तो इसका सबसे बड़ा एडवांटेज जो काफ़ी यूज़फुल है वो है इसका कोड कंप्लीशन। तो अगर आप कोई भी कोड लिखते हैं तो ये ऑटोमेटिकली उसे कंप्लीट कर देता है। इसका दूसरा सबसे यूज़फुल फीचर मुझे लगा इसका कंसोल। अगर आप जावास्क्रिप्ट में कुछ करते हैं तो यहाँ पर आपको कंसोल देखने को मिलता है, जहाँ पर आप अपने कंसोल के सारे आउटपुट देख सकते हैं। और ये सिर्फ इसी ऐप में मिलेगा, बाकी दो application में आपको कंसोल का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो इसके एडवांटेज की बात करते हैं तो इसमें ज़्यादा कुछ एडवांटेज आपको नहीं मिलते, सब कुछ इसमें सिमिलर है बाकी ऐप्स के हिसाब से। बस हाँ, आप इसमें जावास्क्रिप्ट और css को अलग टैब में लिख सकते हैं। थर्ड बात करते हैं visual Code studio की। तो जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी सिंपल application है, इसलिए आपको इसमें ज़्यादा कोई फीचर्स नहीं मिलते हैं, स्पेशल फीचर्स। थर्ड कैटेगरी की बात करते हैं तो वह है डिसएडवांटेज। तो वैसे तो ये application काफ़ी अच्छी हैंगी, पर मैं आपको बताता हूँ इनमें कुछ डिसएडवांटेज भी हैंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं अनराइट की। तो इसकी जो डिसएडवांटेज मुझे लगी वो है इसका रैप टेक्स्ट। तो अगर आप कोई बड़ी लाइन लिख देते हैं तो नीचे आने के बजाय साइड में ही लिखती चली जाती है, जो कि एक काफ़ी प्रॉब्लम दे सकती है अगर आप कोई बड़ा कोड लिखते हैं तो। और इसमें मुझे कोई कलर पिकर का ऑप्शन नहीं मिला। तो अगर मैं कोई स्टाइलिंग ऐड कर रहा हूँ जहाँ मेरे को कलर चाहिए, तो या तो मुझे कलर के कोड याद होने चाहिए या फिर मेरे को उसे कहीं और से लाना पड़ेगा। तो ये दो डिसएडवांटेज हैं जो मुझे इस ऐप के लगे। तो अगली बात करते हैं Web IDE की। तो इसका सिर्फ मुझे एक ड्रॉबैक लगा, वह है इसका आउटपुट। आप इसका आउटपुट बिना इंटरनेट के नहीं देख सकते। मैं आपको शोकेस करता हूँ। आप बिना इंटरनेट के या वाईफाई कनेक्शन के इसे रन नहीं कर सकते।
बात करते हैं visual Code studio की। तो इसमें सबसे बड़ा ड्रॉबैक मुझे ये लगा कि इसमें आपको पूरा का पूरा कोड खुद लिखना पड़ता है, इसमें आपको कोई ऑटो कंप्लीट का फीचर नहीं मिलता है। तो ये बात हो गई कंपैरिजन की, जिसमें हमने इन तीनों application को साइड बाय साइड टेस्ट किया। अब मैं देने वाला हूँ अपना पर्सनल ओपिनियन कि आपको कौन सा कोड एडिटर यूज़ करना चाहिए। तो मेरी रिकमेंडेशन के हिसाब से अनराइट है पहले नंबर पे, क्योंकि ये बिगिनर्स के लिए काफ़ी अच्छा है। ये आपको कोड कंप्लीट करके दे देती है, जो कि मेरे को सबसे अच्छा फीचर लगा इस ऐप का। तो अगर आप एक बिगिनर हैं तो आप इस ऐप को कंसीडर कर सकते हैं। तो सेकंड नंबर पे मैं रेकमेंड करूँगा visual Code studio का, क्योंकि ये काफ़ी अच्छा application है। मैं आपको Web IDE नहीं रेकमेंड करूँगा क्योंकि ये चलता है इंटरनेट पे। तो कई बार अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो आप इस application का आउटपुट नहीं देख सकते। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हैं मैं और किस टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊं। So thank you so much for watching, see you in next video.